असलाम अलेकुम मैं आपके अपटी वैठ हीरा से हीदा आजकर हमारा टॉपिक है वह है कैट के वाउंट से रिलेटिप के अगर हमारी कैट को किसी डूसरी कैट में स्क्रैच कर लिया है मारा है जिसकी जखम हो गया तो किस तरह से आप उसका ट्रीटमेंट कर सकते हैं घर पर और किस तरह से अगर उसको बहुत गहरा जखाम हो गया तो उसको आप किस तरह से ट्रीट कर सकते हैं और उसको वेट के पास किस तरह से अपने लेकर जाना है तो इस वीडियो को लाज तक देखेगा ताकि कोई भी पॉइंट जियो है वो मिस्ता हो तो अगर आपकी कैट को बाइट है और कोई भी इंफेक्शिन जो है वो खतम हो जाए और इसके बाद आपने उसके ओपर कोई भी क्रीम लगा देनी है जिसमें आप जो है पालिफेस्स लगा सकते हैं और पैट्स के लिए डर्मा जेल की क्रीम आती है जिससे जखम जल्दी हील कर जाता है आपको भी जो हो सकता है तो रेविस की वेक्सिनेशन जो होती है वह बहुत जरूरी होती है डॉग बाइट के बाद और अगर आपकी कैट जो है वह घर से बाहरी चली और उसे किसी दूसरी स्ट्रीट कैट में बहुत जादा स्क्राच किया या मारा है जिसकी विद्दे उसे जखम हो है तो आपने क्या करने है आपने जखम को किसी एंटी सेप्टिक से साफ करने है या फिर सबसे पहले आपने नॉर्मल स्लाइन लेनी है नॉर्मल स्लाइन की जो ड्रिप आती है अपने वह ले लेनी है उस से जो है उस जखम को अच्छे से साफ करना है ताके उस पर जितनी भ सकते हैं तो लगा सकते हैं तो यह भूलीन है टो हुआ जा सकते हैं और को हीर को बचाआक्र थिरा करते हैं जो है पिलिये टो कियों से बचा कि रखने कियों की रहा है कैड़ें इसकाह। Due को लिए टो दो यह जिसे आप अपनी सेफ का सीरप दे सकते हैं इसमें इंजेक्शन आता है वह भी लगवा सकते हैं अगर जखम बहुत जादा गहरा है तो अगर हल्की फुल की स्प्रैच हो तो वह खुद ही ठीक हो जाती है अगर आप थोड़ी बहुत केर करते हैं तो और इसके साथ ही अपनी कैट को आपने एक जो नेक कॉलर आता है वह पहनाना है क्योंकर कैट जो होती है इनकी आदत होती है यह जखम को बहुत जादा लिक करती है जिसकी बदा से जखम बड़ा होना शुरू हो जाता है और कैट को अपने अच्छी फूड देनी है जिसमें आप उसे जैली फूड दे सकते हैं इसके स जखम जो है बहुत जादा गहरा है तो आपने कभी भी खूड ट्रीट नहीं करना लेकिन आप क्या कर सकते हैं आपने थोड़ी सी चीनी लेनी है या फिर गूल लेने आपने जखम के उपर एक लेर सी बना देनी है इस से जितना भी बलड होगा इंफेक्शन जो होगा वह ब लगाने पर सकते हैं लेकिन अगर आप कुछ भी नहीं करते हैं कैट को ऐसे ही चोड़ देते हैं अगर कैट को जखम सुबा में हुआ है और आप शाम को वेट के पास ले जाते हैं तो उससे ब्लीडिंग बहुत जादा हो जाती है तो दूसरा कैट का जखम जो होता है वह ड जादा है तो इसलिए जादा के मौसंट के अंदर आपके पैट को कोई बी जखम हो गया है तो उसको बैंडिज नहीं करें बस उसकी केर करें उसमें आप जो है पिंक के नाम से स्प्रे आता है जो कि आप इस्तमाल कर सकते हैं यह एंटीबाइटिक स्प्रे होता है बहुत अ होगी काफी helpful भी होगी अगर आपको मुझसे कोई भी question करना हो तो आम जी comment कर सकते हैं Instagram पर message कर सकते हैं नएने topic लिस्ट कर सकते हैं थैंक्स पूर वोचिंग अलाहाफीज